दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम Aaj Ki Baat में आपका स्वागत है। ये अजीब बात है कि प्रदेश कांग्रेस कमेटी का एक अध्यक्ष पंजाब में, वो पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पद से अपने इस्तीफे का दिन उसी तारीख को चुनता है जिस तारीख पर कांग्रेस की जो लीडरशिप है वो देश के दो बड़े जाने पहचाने युवा चेहरों को अपनी पार्टी में शामिल कराने का ऐलान कर रही है। जी, मैं बात कर रहा हूं कन्हैया कुमार की और जिग्नेश मेवाणी की। जिग्नेश मेवाणी ने टेक्निकली कांग्रेस पार्टी भले न ज्वाइन की हो, लेकिन कांग्रेस के साथ उनका एसोसिएशन काफी पहले से है। जब वो चुनाव भी लड़े थे पिछली बार गुजरात में तो कांग्रेस ने उनको सपोर्ट किया था, लोगों को भूलना नहीं चाहिए। तो एक तरह से वो कांग्रेस के साथ रहे, लेकिन टेक्निकली वो कांग्रेस के मेंबर नहीं है क्योंकि निर्दलीय विधायक के रूप में जीते। लेकिन वह भी मंच पर आए कल 28 तारीख को कांग्रेस पार्टी के प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और कन्हैया कुमार जो उनके दोस्त हैं उनको उन्होंने एक तरह से आ, उनका एक मॉरल, उनको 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 एक नैतिक रूप से उनका समर्थन किया और साथ में कांग्रेस पार्टी की राजनीति से जुड़े रहने का भी एक तरह से ऐलान किया। लेकिन जिस वक्त ये जलसा प्रेस कॉन्फ्रेंस की शक्ल में ये जलसा ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के दफ्तर में हो रहा था, उसके पहले ही पंजाब में कांग्रेस पार्टी के उत्साह का गुब्बारा फूट चुका था और प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष, जिन पर बहुत दारोमदार था कि वो पंजाब में कांग्रेस को लीड करेंगे इस चुनाव में, और जिनको जुलाई में ही प्रियंका गांधी और राहुल गांधी की इच्छा अनुसार ऐसा बताया जाता है कि ये दो भाई बहन ने ही एक तरह से उनका चयन किया। अमरिंदर सिंह को एक तरह से रिप्लेस बाद में कराया गया, आई मीन उनको चीफ मिनिस्टर पद गंवाना पड़ा सिद्धू के कारण, ऐसा माना जाता है। और कांग्रेस वैसे भी असेसमेंट कांग्रेस पार्टी का था कि अमरिंदर सिंह की अगुवाई में अगर पंजाब में चुनाव लड़ा जाएगा चीफ मिनिस्टरशिप में उनके, तो कांग्रेस का जीतना नामुमकिन सा है। तो ये जो कांग्रेस पार्टी का असेसमेंट था उसमें दो बातें थी। एक तो ये कि सिद्धू को क्या मुख्यमंत्री बना करके चला जाए या प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष ही बने रहने दिया जाए। लेकिन इस बीच में चन्नी साहब मुख्यमंत्री बन गए और Charanjit Singh Channi जो मुख्यमंत्री बने, दलित समाज से आने वाले एक बड़े सधे हुए नेता, बहुत अनुभवी नेता, बहुत संतुलित नेता, और इस चयन के बाद पंजाब के जो हालात हैं वो अचानक बदल गए और माना जाने लगा कि अब कांग्रेस पार्टी फाइट में आ गई है। अब कांग्रेस पार्टी अगर चुनाव जीत जाए तो भी कोई आश्चर्य नहीं, जबकि अमरिंदर सिंह के समय माना यह जाता था कि वो हार भी सकती है या वो बहुत बुरी तरह हार सकती है, लेकिन जीतने का अनुमान तो कांग्रेस के समर्थक भी नहीं कर रहे थे। लेकिन दोस्तों, ऐन मौके पर जबकि कांग्रेस एक नई छलांगें लगा रही थी और नए पार्टी में पार्टी में नए नेता आ रहे थे, उसी दिन सिद्धू साहब ने प्रदेश कांग्रेस पद से इस्तीफा दे दिया। अब ये आश्चर्यजनक है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि वो ऐसा काम पहले भी करते रहे हैं। अचानक एक बार इंग्लैंड से वो क्रिकेटर के रूप में चले आए थे टीम को बताए बगैर, और क्यों? क्योंकि उनको उस समय के जो कैप्टन थे क्रिकेट टीम के, उनका ये फैसला बहुत नागवार गुजरा कि उनको ओपनिंग में उतारा नहीं गया था पहले टेस्ट में, दूसरे टेस्ट में उतारा जाता, तीसरे टेस्ट में उतारा जाता, लेकिन वो इसी बात से नाराज हो गए। तो बड़े सेंटिमेंटल आदमी हैं ऐसा समझा जाता है। हालांकि वो ये कहते हैं अब कि नहीं, मैं सेंटिमेंटल नहीं हूं, क्योंकि उन पर पूरे देश में, पंजाबी नहीं पूरे देश में उनके बारे में अब कहा जाने लगा है कि सिद्धू के बारे में अमरिंदर सिंह की और जो ओपिनियन थी वो तो बिल्कुल सही नहीं है। खासकर उनका उनको अनपैट्रियाटिक बताना, उनको देश विरोधी बताना, उनको पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और वहां के सेनापति से उनका गले लगना या उनसे मिल, मिलना जुलना, इसको नजीर बनाकर बताना कि वो तो पाकिस्तान समर्थक है, ये सब फालतू बातें हैं। और मैं नहीं समझता कि किसी भी बड़े नेता को, जो खासकर किसी राज्य का मुख्यमंत्री रहा हो, भारत के किसी भी नागरिक पर और खासकर जिम्मेदार नागरिक पर इस तरह के आरोप नहीं लगाना चाहिए। अमरिंदर सिंह को नहीं भूलना चाहिए कि वो भारतीय जनता पार्टी जैसी देशभक्ति की सबसे बड़ी ठेकेदार पार्टी के बहुत दिनों तक सांसद रहे हैं और पता नहीं अभी अमरिंदर सिंह का भाजपा से क्या रिश्ता जुड़ने वाला है, नोबडी नोज। और आजकल तो उनके नेताओं से उनके संवाद की भी खबरें आ रही हैं। तो मेरा यह कहना है कि अमरिंदर सिंह जी ने और जो आरोप लगाए उन पर देशभक्ति संबंधी, वो तो गलत हैं, लेकिन उनका एक आरोप आज के दौर में सही साबित हो रहा है कि वो स्थिर दिमाग के आदमी नहीं है, वो कब क्या करेंगे कोई ठिकाना नहीं। और दोस्तों इसकी वजह है, इसकी वजह है कि वो मूलतः राजनीतिक व्यक्ति नहीं है। और ये जो कांग्रेस का संकट है कि वो जब कभी कोई चमकदार आदमी देखती है हाल के दिनों में तो उसको फौरन लोकती है। लोकना मतलब उसको उठा लेना, उसको अपने एकदम कंधे पर ले लेना। ये काम बीजेपी भी करती रही है, खूब करती रही है, सिनेमा के लोगों को, खेल के लोगों को, तरह तरह के लोगों को, यहां तक कि मीडिया के लोगों को भी। वो जैसे ही देखा कि कोई अचानक चमकदार आदमी है, उसको तुरंत एक जमाने में ले लिया करती थी पार्टी, अटल बिहारी वाजपेयी और आडवाणी के जमाने में, अभी भी लेती है। लेकिन वहां पर आरएसएस है, वहां पर बीजेपी है, कांग्रेस के पास कोई ऐसा संगठन नहीं है जो कांग्रेस नाम की पार्टी को एक तरह से डायरेक्ट करता हो आइडियोलॉजिकली।
बीजेपी हिंदुत्व की पार्टी है, उसको हिंदू राष्ट्र का सपना देखने वाला आरएसएस हर मौके पर डायरेक्ट करता है। जैसे ही कोई बड़ा मसला आता है वो डायरेक्ट करता है कि किसको कहां तक जाने देना है। अगर इस्तेमाल करना है किसी बड़े आदमी को, ले आओ पार्टी में, लेकिन उसको उतनी हैसियत में रखो जितनी जरूरत है। लेकिन कांग्रेस पार्टी ये सब कुछ भूल जाती है, क्योंकि वो तो कहती है कि वो एक मास पार्टी है और मास पार्टी की अपनी कोई न्यूक्लियस नहीं है, और अब तो ऐसा लगता है कि उसकी कोई विचारधारा ही नहीं है। तो कांग्रेस के सामने सबसे बड़ा जो संकट है वो मुझे लगता है कि इस बात का नहीं है कि उसके पास नेताओं की कमी है। मैं कांग्रेस पार्टी के ऐसे अनेक नेताओं को जानता हूं, और कश्मीर से कन्याकुमारी तक, जो खासे समझदार हैं, बहुत अनुभवी हैं जीवन में, राजनीति में, लेकिन उनके पास काम नहीं है, क्योंकि उनसे काम लिया नहीं जा रहा है। तो नेताओं और कार्यकर्ताओं की कांग्रेस की आज भी कमी नहीं है, असल में उसके पास विचार की कमी है, उसके पास नीतियों की कमी है। और पीवी नरसिम्हा राव, बल्कि उससे पहले राजीव गांधी के दौर से ही कांग्रेस में जो एक लगातार क्राइसिस आई विचारों की, नीतियों की, नीतिगत मसलों पर उसके जो ब्लंडर्स थे, उसके वजह से कांग्रेस का जनाधार हिंदी हार्टलैंड में बिल्कुल खत्म हो गया, जहां से उसके बहुत सारे प्रधानमंत्री आया करते थे। और यही कारण है कि कांग्रेस खत्म सी हो गई। उसको लगा केवल वो दक्षिण भारत के कुछ राज्यों में रह गई, नॉर्थ ईस्ट में रह गई, और हाल के दिनों में उसने कुछ रीगेन किया अपने को, वो खासकर मध्य प्रदेश में, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में। फिर वो मध्य प्रदेश गंवा बैठी तो ले देकर राजस्थान और छत्तीसगढ़ में उसकी सरकार है। तो सर दोस्तों, आज मैं जो बात करने जा रहा हूं इसी मुद्दे पर कि कांग्रेस की ये जो क्राइसिस है, जिसको माना जा रहा है कि वो नेताओं को लाकर बड़ी बन जाएगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कन्हैया कुमार चमकदार एक व्यक्तित्व हैं। वो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के अध्यक्ष पद से जैसे ही वहां से बाहर आए और उन पर बहुत सारे आरोप लगे। जाहिर है वो सारे आरोप उन पर झूठे थे। उन पर जो इल्जामात लगाए गए कि वो देशद्रोही हैं, राजद्रोही हैं, उन्होंने ऐसे नारे लगाए, वैसे नारे लगाए, ये सारे के सारे आरोप झूठे हैं और अदालत में अंततः झूठे ही साबित होंगे। बहुत सारे उनके मामले जो झूठे साबित हो भी गए और कई बार कोर्ट ने पुलिस को और सरकार को एक तरह से झटका भी दिया। लेकिन हमारा ये कहना है कि वो सीधे विश्वविद्यालय से वो स्टार बन गए राजनीति के। और पहला जब वो चुनाव लड़े थे बेगूसराय में, तो बहुत सारे लोगों को ये भरोसा था कि एक स्टार जो चुनाव लड़ रहा है, इससे पूरे हिंदी हार्टलैंड में वामपंथ फिर से रिवाइव हो जाएगा। तो ये जो भ्रम था बहुत सारे लोगों का, जो उत्सव धर्मी लोग हैं, जो अचानक उल्लास में, उत्साह में आ जाते हैं और उनको लगता है कि एक व्यक्ति से फिर से आंदोलन खड़ा हो जाएगा, फिर से राजनीति चमक जाएगी। राजनीति चमकती है आंदोलन से, वो जनाधार से। जनाधार अगर नहीं है तो एक नेता के होने से कुछ नहीं होने वाला है। ये इतिहास में अनेक बार देखा जा चुका है। और आंदोलन अगर है, विचार अगर आपके पास है, अगर प्रैक्टिस है, अगर काम है, तो नेता पैदा होते रहते हैं।
भाषण देने में बहुत ज्यादा शानदार जो व्यक्ति नहीं है वह भी महान जन नेता हो जाता है। इसके सबसे बड़े उदाहरण भारत में वामपंथी ही हैं। ईएमएस नंबूदरीपाद जैसा व्यक्ति जो भाषण कला में इस तरह माहिर नहीं था, लेकिन वो एक जननायक बन गए और केरल के मुख्यमंत्री के रूप में जो उनका काम है वो इतिहास में अमर हो गया। और आज भी पूरी दुनिया में माना जाता है कि एक ऐसा elected representative, elected chief minister को जैसे उसकी सरकार को डिसमिस किया गया था भारत में जब जनतंत्र का सूर्योदय हो रहा था, वो इसलिए क्योंकि वो गरीबों के लिए काम करना चाहता था और सचमुच उनकी सरकार ने गरीबों के लिए जो काम किया उसकी वजह से केरला आज भी एक समावेशी समाज है, एक बेहतर समाज है। तो मेरा यह कहना है कि यह सोचना कि एक इंडिविजुअल से आंदोलन खड़ा हो जाएगा, वामपंथियों की उस वक्त भी भूल थी, खासकर हिंदी हार्टलैंड के। और आज जब कांग्रेस पार्टी सोच रही है कि कन्हैया कुमार के आने से उसकी पार्टी बड़ी पार्टी यूपी भी, भी, अरे बिहार में बन जाएगी या यूपी में बन जाएगी, ये उसकी भी भ्रांति है, उसकी भी, उसका भी भ्रम है। अल्टीमेटली आपको नीतियां बदलनी पड़ेंगी, अल्टीमेटली आपको जनाधार तैयार करना पड़ेगा और वो आपके कामकाज से होगा, आपके आंदोलन से होगा, आपके सरकार की जो आज की नीतियां हैं जो जनविरोधी हैं, इसमें कहने में मुझे कोई संकोच नहीं है, उनकी आप कैसे उसका विरोध करते हैं, उसके विरोध में केवल भाषण नहीं देते हैं बल्कि वैकल्पिकता क्या है, आप कौन सा वैकल्पिक नीति दर्शाते हैं लोगों को, आपके पास विकल्प क्या है, वो क्या आप बताते हैं, इस पर निर्भर करेगा कि आपकी पार्टी का भविष्य क्या होगा। तो दोस्तों, मैं यही कहने जा रहा हूं कि उत्तर बिहार से लेकर पंजाब तक जो कांग्रेस पार्टी कर रही है, अब जैसे उदाहरण के तौर पे मैं अब चलते चलते ये भी बता दूं कि कल कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करते समय कन्हैया और जिग्नेश दोनों ने वक्तव्य दिया। अब देखिए, चूंकि प्रैक्टिशनर हैं जिग्नेश मेवाणी, वो जनता में काम करते हैं, तो उनके भाषण में एक प्रौढ़ता थी। वो क्या बोलते हैं, वो जब बोलते हैं वो कहते हैं कि आ, यस, वो ये बार बार कहते हैं अपने भाषण में जिग्नेश मेवाणी कि मैं संविधान और भारत के विचार, आइडिया ऑफ इंडिया, इसके लिए कमिटेड हूं। लेकिन कन्हैया कुमार अपने भाषण में क्या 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 कहते हैं बार बार, वो बार बार ये कहते हैं कि मैं कांग्रेस में पार्टी को बचाने के लिए आया हूं। मैं समझता हूं कि कांग्रेस में इतने सारे लोगों ने ज्वाइन किया होगा पार्टी, यहां तक कि वामपंथी दलों के भी अनेक लोग एक, एक समय ज्वाइन किए थे पार्टी, हाँ, वो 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 इंदिरा गांधी के जमाने में। लेकिन किसी भी नए व्यक्ति ने किसी और पार्टी से आकर कभी ये नहीं कहा होगा कि मैं कांग्रेस को बचाने के लिए कांग्रेस में आ रहा हूं। कन्हैया कुमार कांग्रेस के इतिहास के पहले व्यक्ति हैं जो ये कह रहे हैं कि वो कांग्रेस में कांग्रेस को बचाने के लिए आ रहे हैं। इसकी काफी खिंचाई भी हुई है, काफी आलोचना हुई है। तो कहीं ना कहीं ये एक आत्ममुग्धता है, कहीं ना कहीं एक यह एक तरह का व्यक्तिवाद है। और ये इसलिए है कि जनता में, समाज में जब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी, सीधे कैंपस से निकल करके और स्टार बन जाना मीडिया में, और इसके बाद स्टारडम में ही बहुत सारे चीजों को विजुलाइज करना, सोचना, कहीं ना कहीं उससे इस तरह की आत्ममुग्धता पैदा होती है नेता में, और वो उसको कई बार स्वयं सवालों में सवालों में एक तरह से वो घिर जाता है। कल ऐसा ही कन्हैया कुमार के साथ हुआ, हालांकि उन्होंने बाद में करेक्शन किया, लेकिन तब तक उनके मुंह से सारे वाक्य वो निकल चुके थे। ठीक वही बात हम देख रहे हैं कि सिद्धू साहब के साथ पंजाब में हो रही है। वो क्या कहते हैं? वो जैसे अपने देश के एक बहुत बड़े नेता कहते हैं कि मैं देश नहीं झुकने दूंगा, मैं देश नहीं बिकने दूंगा, कुछ उसी तर्ज पर पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष महोदय, अभी तक उनका इस्तीफा एक्सेप्ट नहीं हुआ है, तो वो भी कहते हैं कि मैं पंजाब का कोई नुकसान नहीं होने दूंगा, मैं नैतिकता पर कोई कंप्रोमाइज नहीं करूंगा, मैं आला कमान को कभी गुमराह नहीं होने दूंगा। अब ये जो मैं मैं मैं, और ऐसा लगता है कि पंजाब के सिर्फ आप ठेकेदार हैं, सिर्फ नैतिकता के आप स्वयंभू नेता हैं, और सारे के सारे लोग पंजाब में जो हैं वो पंजाब के बारे में नहीं सोचते। ये एक घनघोर किस्म का व्यक्तिवाद है, और जो एक ऐसे ही व्यक्ति में हो सकता है जो पॉलिटिकल प्रैक्टिशनर नहीं है, जो राजनीतिक रूप से कार्यकर्ता नहीं है, जो जनता के बीच नहीं काम करता, अपने स्टारडम से जनता को अट्रैक्ट करता है। तो ये एक स्टारडम की जो समस्या है, एक सितारा बन जाने की समस्या जो है, किसी भी क्षेत्र का सितारा हो, उसकी सबसे बड़ी समस्या यही है कि जनता से उसका अलगाव जो होता है, उससे वो सच को आधा देखता है, पूरा सच नहीं देखता है। तो ये अब जैसे अभी पंजाब में हो क्या रहा है, पंजाब की सबसे बड़ी क्राइसिस है कि कांग्रेस पार्टी के पास नेताओं की कमी पंजाब में भी नहीं है, उसके पास एक से एक सुचिंतित समझदार नेता हैं। दोस्तों, मैं दो साल करीब करीब पंजाब में काम किया हूं, हालांकि काफी पहले, और आज के बहुत सारे नेता उस वक्त नहीं थे, लेकिन कुछ उस वक्त भी थे। अब मैं जानता हूं कि अभी कांग्रेस की कैबिनेट जो पार्टी की है, अभी सरकार जो है, उसमें उसमें बहुत अच्छे भी लोग हैं, विवादास्पद भी लोग हैं, लेकिन सिद्धू ने क्यों नाराजगी जाहिर की? वो जिस चन्नी साहब को वो उनका उनके कंधे पर हाथ रखकर हर जगह घूम रहे थे अभी हाल तक, वो किस बात से नाराज हो गए, ये अभी तक रहस्य है। शायद मुझे लगता है कि दो कारण हैं। उनको एक बात बिल्कुल समझ में आ गई कि सिद्धू चन्नी साहब जिस तरह का काम कर रहे हैं, जिस तरह से स्टेप उठा रहे हैं, वो बड़े सधे हुए हैं, बहुत मैच्योरिटी उनमें है। इस आदमी से के नेतृत्व में अगर कांग्रेस ने चुनाव जीत लिया, सिद्धू साहब और उनके नेतृत्व में, तो इनको मुख्यमंत्री पद से डिगाना बिल्कुल मुश्किल है। यानी सिद्धू के लिए मुख्यमंत्री का पद अगले चुनाव के बाद कांग्रेस के जीतने पर भी खाली नहीं रहेगा।
और वैसे भी दलित समाज से आते हैं, कांग्रेस पार्टी के लिए भी बहुत मुश्किल होगी। तो चन्नी साहब की लोकप्रियता से कहीं ना कहीं एक सिद्धू साहब का जो एक एक जो ईगो है वो न केवल प्रभावित है, न केवल आहत है, बल्कि वो अपने भविष्य को भी देख रहा है कि मुख्यमंत्री के रूप में वो कैसे वहां पर काबिज होंगे। और दूसरा, वो बार बार कह रहे हैं कि इन्होंने नाम नहीं ले रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं कि ये फैसले क्यों हो गए, ये फैसले पंजाब के ऊपर कंप्रोमाइज हैं, पंजाब के इंटरेस्ट पर। अरे भाई, पंजाब के इंटरेस्ट पर अगर कंप्रोमाइज हैं तो कैबिनेट आपके पार्टी की है, आप क्यों नहीं मुख्यमंत्री से बात करते हैं? आप फौरन इस्तीफा दे देते हैं। अभी तक आपने इस्तीफा नहीं दिया, उन लोगों के नॉमिनेशन तो पहले ही हो गए थे, चाहे वो डीजीपी हो, चाहे वो आपके एडवोकेट जनरल हों या राणा साहब हों, जो राणा गुरजीत सिंह। अब ये सारे के सारे लोग, इन्होंने इन्होंने नाम भी लिया नहीं, लेकिन उनका इशारा बिल्कुल साफ है राणा गुरजीत सिंह के बारे में। और इसके अलावा जो एडवोकेट जनरल हैं, इसके अलावा जो डीजीपी साहब हैं, तो इन मसलों पर बातचीत की जा सकती थी, लेकिन ईगो और और साथ में ये कि पंजाब को मैं ही संभाल सकता हूं। तो चन्नी की, मुख्यमंत्री चन्नी की जो बढ़ती लोकप्रियता है, उनके काम का जो तरीका है कामकाज का, कहीं ना कहीं सिद्धू साहब उससे अपने भविष्य को असुरक्षित महसूस करते हैं। और इससे एक बात और साबित होती है दोस्तों, बिल्कुल चलते चलते, कि सिद्धू साहब को प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष बनाना, जिसने भी बनाया कांग्रेस के आला कमान कहे जाने वाले उस ग्रुप में, मैं समझता हूं वो एक बहुत ही बड़ा ब्लंडर था। जब तक आपके प्रांतीय या किसी भी कमेटी का अध्यक्ष एक राजनीतिक व्यक्ति नहीं होता है, चाहे वो जैसा भी हो, जितना बड़ा सितारा हो, चाहे वो सिनेमा का हो, चाहे खेल का हो, चाहे यूनिवर्सिटी कैंपस से निकला नया नया कोई आदमी हो, अगर आप उसको चीफ बनाते हैं तो रिस्क तो लेना पड़ेगा। हो सकता है कि वो बहुत क्लिक करे, हो सकता है वो क्लिक न भी करे। इसलिए एक सीजन्ड, कम से कम पॉलिटिकल प्रैक्टिशनर को ही लीडरशिप दी जानी चाहिए। पंजाब की इस घटना से यह भी बिल्कुल साबित होता है और हम सब वो देख रहे हैं, यहां तक कि कांग्रेस पार्टी में भी लोग कह रहे हैं। तो ये जो पहलू सामने आया है कि अमरिंदर सिंह को हटाना तो उचित था, लेकिन सिद्धू साहब को मुख्यमंत्री बनाने की बात जो सोच रहे थे वो कितना डिसास्टर साबित होता, अब तो ये भी सामने आ गया है। और चन्नी साहब का चयन सचमुच एक बेमिसाल काम किया था कांग्रेस आला कमान ने, और उसको काफी बड़ी बढ़त मिली थी, लेकिन उस बढ़त को कहीं ना कहीं सिद्धू के फैसले ने एक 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 कमजोर उसको उसको धरातल पर खड़ा कर दिया है। अब देखना यह है कि कांग्रेस पार्टी इसको कैसे करेक्ट करती है और अपनी गलतियों से कैसे सीखती है। तो इसीलिए मेरा दोस्तों कहना है कि कांग्रेस पार्टी के सामने संकट नेताओं की ना, का नहीं है, कार्यकर्ताओं का भी नहीं है। अगर आपकी नीतियां सही होंगी, अगर आपके पास विचार सही होगा, तो नेता और कार्यकर्ता जुटेंगे, जनाधार भी बढ़ेगा। लेकिन कांग्रेस के सामने सबसे बड़ा संकट है विचार, सबसे बड़ा संकट है नीतियां, कि वो किसके लिए है, वो किन समाजों के लिए है। या हमारे इतने विशाल विविधता भरे भारत में वो उस, उसकी उसकी जो प्रायोरिटीज हैं वो क्या क्या है। क्या वो दलितों के साथ है, क्या वो आदिवासियों के साथ है, क्या वो ओबीसी के साथ है, क्या वो माइनॉरिटी के साथ है, क्या वो अपर कास्ट के साथ है। अगर अपर कास्ट के साथ है तो उस, उनके गरीबों के या अमीरों के साथ है, उनके कारपोरेट के साथ है या उनके मजदूरों के साथ है। तो मुझे लगता है कि इस कंफ्यूजन में कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी अपने पुराने कुलीनतावाद को छोड़ नहीं पाती और समाज रह जाता है पीछे। यही उसका सबसे बड़ा संकट है। इन शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।